काफ़ी समय से मोनी रॉय की शादी की बात चल रही थी, इंगेजमेंट भी हो गया है। आज मैं आपको बताऊंगी मोनी रॉय की शादी किससे होगी, कौन से तारीख में होगी और कहाँ होने वाली है। आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। सुनने में आया था कि मौनी रॉय जनवरी में शादी करने वाली है और अब डेट भी फिक्स हो गई है। 27 जनवरी को दुबई में रहने वाले अपने बॉयफ्रेंड Suraj Nambiar के साथ शादी के बंधन में बंधने जा रही है। मौनी रॉय की शादी को लेकर सारी तैयारियां पूरी हो चुकी है। मौनी रॉय को ज़्यादातर अपना समय जो है वो समंदर के किनारे बिताना पसंद है, इसीलिए वो अपनी शादी गोवा में रख रही है। गोवा के फाइव स्टार होटल में दोपहर के समय शादी होगी, सी फेस बीच वेडिंग होगी। मौनी रॉय ने वेडिंग वेन्यू भी अपनी पसंद का ही चुना है। 28 जनवरी को शादी का पूरा फंक्शन किया जाएगा, जिसकी बहुत सी जोर शोर से तैयारियां भी चल रही है। अब आपको बताते हैं मौनी रॉय के बॉयफ्रेंड के बारे में, जिसका नाम है सूरज, जो दुबई में रहने वाला एक इन्वेस्टमेंट बैंकर है, पर मूल रूप से बेंगलुरु का रहने वाला है। मौनी रॉय और सूरज काफ़ी समय से डेट कर रहे थे और उन्होंने अपनी इंगेजमेंट भी कर ली थी और अब तो शादी की डेट भी फिक्स हो गई है। अब बात करते हैं मौनी रॉय की अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में। मौनी रॉय बहुत ही जल्द अपनी मूवी ब्रह्मास्त्र में नजर आएगी। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की ब्रह्मास्त्र में मौनी रॉय एक्चुअली विलन का रोल निभाएगी। इसके अलावा अगर हम मौनी रॉय की टीवी सीरियल की बात करें तो मौनी रॉय nagin सीरियल में काफ़ी फेमस है और ये सीरियल तो टीआरपी के रेस में बिग बॉस को भी पीछे छोड़ चुकी है, क्योंकि nagin में मौनी रॉय काफ़ी फेमस है और nagin सीरियल भी लोग काफ़ी पसंद करते हैं। आप मौनी रॉय के कितने बड़े फ़ैन हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.